बहुत इकता है यह मानना कि मात्र भूत हैं भूत माने यह सारे तक्तों जो इंद्रियों से लक्षित होते हैं बहुत इकता है यह मानना कि इसके अतरिक्त कुछ होता नहीं बहुत इकता है इस विश्वास में जीना कि जो भी कुछ है वो इंद्रियों द्वारा देखा जा सकता है सुना जा सकता है पकड़ा जा सकता है और मन द्वारा समझा जा सकता है भूत माने समझते हो भूत माने element पंच भूत क्या होते हैं elements जैसे अब तुम तुमारा periodic table चलता है तो उसमें कितने elements होते हैं 100 से उपर तो जब यह सब ग्रंथ लिखे गए थे उस समय पर उतने elements की बात नहीं करी गई थी बस पांच भूतों की पंच महा भूतों की बात कर दी गई थी और उसमें सब वही हैं जिन्हें आख देख सकती हैं कान सुन सकते हैं तो चास परश कर सकती है और मन जिनका विचार कर सकता है फिर भौतिकता क्या हुई भूतियदी ये है तो भौतिकता क्या हुई भौतिकता हुई ये सोचना कि जो पूरा व्यापक विस्तार है जो पूरा जीवन है जो पूरे ब्रह्मान्द का होना है और जो मेरा होना है वो सब कुछ बस elemental है वो सब कुछ पूर्णतया भौतिक है वो सब कुछ इंद्रियगत है जो भी कुछ है वो वही है जिसे मैं देख सकता हूँ और यदि कुछ ऐसा है जिसे मैं देखना पाऊं तो वो है ही नहीं यह भौतिकता है कि यदि कुछ ऐसा है जिसे मिण छूण पाऊं तो वो है ही नहीं यदि कुछ मश्र crash एक यह कुछ ऐसा है मन जिसका विचार नकर पाए तो वह हो है ही नहीं तक भौतिकता का अर्थ है कि अगर तुम हम से आके कहोगे कि कुछ कुछ ऐसा है जिसका विचार नहीं किया जा सकता तो हम कहेंगे कि वो है ही नहीं बहुत इकता का अर्थ पिर समझो बहुत इकता माने जो भी कुछ है वो इंद्रिये गत है हम सिर्फ भूतों को भूत माने क्या भूत माने वो जो इंद्रिये से परलक्षित होता हूं हम सिर्फ भूतों को मानेता देते हैं यानि कि हम सिर्फ मन और इंद्रियों को मानेता देते हैं हम और किसी सप्पा को माननेता देते ही नहीं आप हमसे पूछो कि दीवाल है हम कहेंगे है क्यों है क्योंकि दिखती है और छू सकते हैं कि आप हमसे कहो कि बिजली कड़की क्या आप कहोगे हां क्यों क्योंकि आवाज सुनाई भी तो बिजली क्यों है बिजली इसलिए नहीं कि बिजली है आपका तर्क है कि बिजली इसलिए है क्योंकि मेरे कानों ने सुना कि है आपके लिए सर्वोपरी क्या है आपका कान भौतिक्ता है अपनी इंद्रियों को महा आसन पर बिठा देना भौतिक्ता है यह कहना कि सबसे उपर मन और इंद्रियां आते हैं यदि बिजली कड़के और सुनाई न दे तो बिजली कड़की ही नहीं हम मानें यहीं नहीं कि कड़की अधिया यह भौतिक्ता है मतिक्ता माने संसार वही जिसको सोचा जा सके संसार वही जो द्रिश्टिगत हो सके जो स्परशित हो सके आरिवासमज में भौतिक आदमी अपनी जन्हें तो बड़ा होशियार है उसको कुछ फाइदेवी हैं क्या वो अंद विश्वास से बचता है तो मुझसे कहो कि यहां पे कोई भूत प्रेत खड़ा हुआ है वो कहेगा ना दिखाई देता है ना सुनाई देता है ना विज्ञान के किसी भी प्रयोग से उसका होना सिद्ध किया जा सकता है तो हम इस निशकर्ष पर पहुँचते हैं कि जो तुम कह रहे हो कि यहां खड़ा है वो खड़ा नहीं है तो बात उसने बिलकुल ठीक करी भौतिक्ता कि हमें खूब फायदे मिले हैं क्योंकि जब तक भौतिक्ता नहीं थी तब तक हम निरे अंदविश्वासी थे हम ऐसी ऐसी बातों पर यकीन करें बैठे थे जो बिलकुल कपोल कल्पित समझते हो बात को हम कहते थे कि प्रत्वी कच्छुए की पीठ पर आधारित है एक विशाल कच्छुआ है और प्रत्वी उसकी पीठ पर टिकी हुई है हम कहते हैं सूरज को ले करके एक रत चलता है जिसमें साथ घोड़े जुते हुए है हम कहते थे कि जब मनुष्य मरता है तो उसमें से एक आत्मा होती है जो निकलती है और फिर उजाकर कि किसी और गर्व में प्रोष्ट हो जाती है हम दुनिया भर की तमाम मिथकों को सुपनों को कलपनाओं को बस सक्ते माने बैठे रहते थे बहुत एक काम बहुत अच्छा करती है वह अविचार से तुम्हें विचार के तलपे ले आती है भूलना नहीं जो भी कुछ इंद्रियों द्वारा स्परशित होता है और जो भी कुछ मन द्वारा चिंते होता है वह सब विचार में समाहित होता है तुम इस दीवाल के बारे में सोच सकते हो और यदि न सोच पाओ तो दीवाल है नहीं तो भूत इकता का फाइदा क्या हुआ उसने तुमको विचारशील बना दिया और यह बहुत बड़ा फाइदा है दुनिया में अभी भी बहुत सारे लोग है जिन्हें और विचार करने की जरूरत हैं बहुत लोग हैं जिन्हें अभी और विचारशील होना चाहिए वो विचार नहीं कर पाते, उनके दिमाग ऐसे कुंठित हैं, कि वो सोच ही नहीं पाते, उनकी सोचने की ताकत खतम हो गई है, और ये छोटी मोटी ताकत नहीं है, विचारना की शक्ति बड़ी शक्ति है, भौतिक मन इस मामले में उपयोगी होता है, वो तुम्हें अंद वि सोचना अच्छा है, ये सोचना शुब है, ये सोचने का उचित प्रयोग है, यहां तक तो कहानी बढ़िया है, लिकिन एक दिक्कत हो जाती है, वो दिक्कत यह है, कि कुछ ऐसा भी है, जो है तो, पर जिसे इंद्रियां देख नहीं सकती, और मन निरूपित नहीं कर सकता, पर वो है, भौत एक आदमी कहता है, कि यदि कुछ है, तो लाओ हमें दो, थमाओ, अगर वो हाथ में पकड़ में आया, तब तो हम मानेंगे कि है, या अगर वो आंक से दिखाई दिया, तब तो हम मानेंगे कि है, और यदि हाथ में ना पकड़ पाएं, आक से दिखाई देता हो, तो कम से कम उसके बारे में कुछ ऐसा बताओ, जो सोचा जा सकता हो, तब तो हम मानेंगे कि है, अब मामला फसता है, प्रेम को कैसे हाथ में थमाओगे, आनंद को कैसे जेब में रखोगे, क्या रंग है, सरलता का कैसे विचार करोगे, निर्विचार की क्या सोच बनाओगे, सत्य की आवाज कहा सुन पाओगे, और ये बड़े कीमती है, और ये भौतिक नहीं है, भौतिक मन यहाँ आ करके फस जादा हो, जाता है, अटक जाता है, सांसारिक रूप से तो फायदे में रहता है, भौतिक मन विज्ञान में बड़ी तरक्की करता है, भौतिक मन अंद विश्वास से भी मुक्त हो जाता है, विज्ञान तो उसे मिल जाता है, आध्यात्म के उसके रास्ते बंद हो जाते हैं, क्योंकि उसने तो तैय कर रखा है असली वही जो हाथ में पकड़ा जा सके अब प्रेम कैसे पकड़ोगे हाथ में असली वही जो जेव में रखा जा सके सत्य को कैसे रखोगे जेव में असली वही जिसे कम से कम कि सुन सकूँ कि चलो सुन नहीं सकता स्वाद नहीं ले सकता तो कम सक म विचार कर सकूँ आनन्द का कैसे विचार करोगे वह तो या तो है नहीं विचार की वस्तत नहीं है आनंद तो यह जो भौतिक व्यक्ति होता है materialist कि इसकी सजा यह होती है कि यह प्रेम आनंद मुक्ति सरल्टा सत्य कि इनसे वंचित रह जाता है कि उसकी जिंदगी में यह कभी आते हैं क्यों नहीं क्योंकि उसने पहले ही तैकर रखा है कि सच्चा वही जो दिखे अब वो सामने देखता है दिवाल दिखाई देती है बाएं देखता है तो पहार दिखाई देता है दाएं देखता है तो लोग दिखाई देते हैं पीछे देखता है तो नदी दिखाई देती है नीचे देखत तो आस्मान दिखाई देता है सत्य तो कहीं दिखाई देता नहीं तो उसका निशकर्ष क्या निकलता है कि सत्य है ही नहीं वो जानवर को देखता तो उसे जानवर दिखाई देता है, स्त्री को देखता है, तो स्त्री दिखाई देती है, बच्चे को देखता है, तो बच्चा दिखाई देता है, पत्ती को देखता है, तो पत्ती दिखाई देती है, प्रेम कहीं दिखाई देता नहीं, तो उसका कलता है प्रेम है ही नहीं यह मटीरिलिस्ट की सजा है क्योंकि जो कुछ भी वास्तों में कीमती है वो मटीरियल है ही नहीं कि बातारी समझें भौतिक्ता बड़ा वर्दान है अपनी जगह पर लेकिन भौतिक्ता महा अभिशाप है अगर तुमने भौतिक्ता को अस्तित्वगत सत्व पर भी लागू कर दिया कि भौतिक्ता बहुत-बहुत उपयोगी बात है पर उसको वहीं पर चलाना जहां वो चल सकती है जहां वो नहीं चल सकती वहां भौतिक्ता मत चला देना ये कि यह मूर्खता मत करना कि किसी से कह रहे हो कि ज़र आपने प्रेम का प्रमान दो क्योंकि सारे प्रमान किसके लिए होते हैं मन के लिए और प्रेम मन में नहीं समाएगा और यह मूर्खता तुम कर जाते हो कि नहीं कि मैं कैसे मानूं कि तुम मुझसे प्यार करता है प्रमान अरे क्या कर रहे हो भौतिक्ता की हद्ध हो गई तुम प्रेम का प्रमाण मांग रहे हो तुम प्रेम का ही नहीं तुम इश्वर का ही प्रमाण मांगते हो तुम कहते हो हम कैसे मान लें कि वो है अगर है तो अपने होने का सबूत दे क्या फाइल भेजे तुम्हारे पास क्या भेजे लेकिन तुम सबूत मांगते हो ये तो सिर्फ बेवकूफी है चमतकारों का चमतकार ये है कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सबूत दिला भी देते हैं कि ये देखो ये लड़ू उसने भेजाए तुम्हारे लिए खाओ पराकाष्टा है ये बहुत इकता की जाने मुर्खता की और तुम्हें फिर यकीन हो जाता है ठीक ब्रहमल अड़ू है अभी अभी उतरा है ताजा ताजा ब्रहमी ब्रांड परमातना में यकीन करने का तुम्हारे पास और कोई तरीका ही नहीं है तुम प्रमाण मानते हो और प्रमाण तो फिर वही जो इंद्रियों को दिखाई दे और मन को सुझाई दे कि लोग आते हैं सर हम कैसे माने कि हम आनंदित हैं कि ऐसा है जब तुम आनंदित हो जाओगे तो तुम्हारे माथे पे भूरे रंग के कुछ इसी तरीके का प्रमाण चाहिए होगा तो में कि पूछ निकाल आएगी इन्हें आनंद का प्रमाण चाहिए कि हुआ और भौतिक मन कि अकड ऐसी होती है कि वो श्रद्धा को अंध विश्वास से अलग नहीं समझ पाता वो कहता है सत्य दिखाई नहीं देता और तुम सत्य को मानते हो तो तुम अंध विश्वासी हो यह उसकी अकड होती है कि उसकी पहचान ही यह है कि वो इन्हीं सब मुहावरों में बात करेगा नहीं मुझे बता ना क्या मिल रहा है कि तुम क्या बताओ कि धाई सिर जले भी वो कुछी दर का उत्तर चाहता है कि वो पूछे कि क्या मिल रहा है और तुम कुछ बता पाओ जिसका रोप रंग आकार वजन गंद हो कैसे बताओं प्यार का वजन दिखाओंगे नहीं दोख होते हैं जो बोल देते हैं माई लव वेज फिफ्टी किलो क्या मिल रहा है और तुम जब ना बता पाओ तो कहेंगे हवा हवा यह बाते मत करो गिव मी टैंजिबल फैक्ट्स और उन्हें लेगा उन्होंने कितनी बुध्यमानी की बात कर दी कि मुझे कुछ टेंजिबिल पताओ उनको पूछो पगले टेंजिबिल माने वही न जो एर्ये खोपड़ी में समये और तेरी खोपड़ी का आकारी कितना है तेंजिबिल तो तू ऐसे कह रहा है जैसे तूने कोई परमस्त्य की बात कह दी हो तेंजिबिल माने वो जो तेरे लिए टेंजिबिल हो तेंजिबिल माने वो जो तेरे जरा से हाथ में आ जाए जो तेरे जरा से कानों में पर लोग बहुत थसक के साथ बोलते हैं कि देखो मैं कुछ मैं तुम्हारी तरह सपनों में नहीं खोया हुआ हूँ मैं भ्रमित नहीं हूँ लेट्स टॉक फैक्ट्स और इसमें कोई इंकार की बात नहीं कि जो ये भौतिक मन होता है जीता फैक्ट्स में ही है और इस बात के लिए उसे शाबाशी देनी पड़ेगी कि वो फैक्ट्स से करीब रहता है और इस बात के लिए उसकी भर्चना भी करनी पड़ेगी कि वो कभी भी फैक्ट्स के आगे नहीं जा पाता वो imagination से कलपनाओं से उठ करके फैक्ट्स तक तो आ जाता है लेकिन facts के आगे नहीं जा पाता, facts तक आ जाता है, इस बात के लिए शाबाशी, facts से आगे नहीं जा पाता, इस बात के लिए परचना, अरी वह समझे, facts तक आओ, जरूर आओ, लेकिन वही अटक मत जाओ, अटक मत जाओ, सोचो जरूर, पर सोचते ही मत रह जाओ, खूब सोचो, सोचना शुब है, लेकिन तुमारी सोच ऐसी नहों जो, घूमती जा रही है, घूमती जा रही है, एक अंतहीन चक्र बन गया है, विचार को निर्विचार में समाने दो, जाना है, यहीं का मतब मुश्किस रगता है, कि जो ऐसे समाल में रह रहे हैं, मतब जिस इन्वोमेंट में रह रहे हैं, वो पुरू प्रैसे भोटी की है, बहुत इक रहुता ही है, और हम भी थैट्स में ही बिलीव करते रहते हैं, कि विचार को ही और गहरा करके इतना तो विचार कर लेते हो, कि आखें संसार को देख रही हैं, पर क्या ये विचार करते हो, कि जिससे देखना कहते हो, क्या वो सिर्फ एक जैवेक रासायनिक प्रक्रिया है, इतना तो विचार कर लेते हो, कि मैं कुछ कह रहा हूं, इसका प्रमाण ही है कि तुम सुन रहे हो, पर ये विचार क्यों नहीं करते, कि समझ कैसे रहा हूं, सुन रहा हूं ये तो ठीक है, यहां से चली एक तरंग, वो तुम्हारे कान के परदे पर पड़ी, तुम्हारे कान के परदे में कमपन हुआ, वहां से एक और तरंग निकली, वो तुम्हारे मस्तिश्क तक गई, वहाँ एक रासायनिक प्रक्रिया हुई, पर ये जो भी हुआ, इस सब में समझ कहां है, समझ कहां से आ गई, ये विचार क्यों नहीं करते, विचार ही जब गहराएगा, तो अपनी सीमा देख लेगा, विचार ही जब गहराएगा, तो नि जो रिशी बन जाते हैं, रिशी का निरविचार बड़े विचार के मन्थन से निकलता है, उसमें सोचा होता है, उसके पास सोच पाने की ख्षमता होती है, और सोच सोच के वो उस बिंदु पे पहुँच गया होता है, जो सोच का शिखर है, जो सोच का क्लाइमेक्स है, कि तुम कहते हो कि अपने चारों देखता हूं जो दिखाई देता है वह बहुत एक है कि यह देखना क्या है कौन है जो देख रहा है और क्यों जो दिखाई दे रहा है वह बदलता रहता है जो दिखता है न उसी की प्रक्रति पर गौर करोगे तो तथ्यों से आगे का रास्ता खुल जाएगा तथ्यों तक जो रास्ता आता है वेटा वो एक बनी बनाई सड़क है कि तुम्हारा सामान ने एजुकेशन सिस्टम है न वो अच्छा है इस मामले में कि वो तुम्हें तथ्यों तक ले आता है उसके लिए एक संदेही मन चाहिए एक ऐसा मन जो काटे संदेह करें जो कहें कि भाई हम मानेंगे तभी जब प्रयोक्षाला में सिद्ध हो जाएं हम यूँ ही नहीं मानेंगे कि अमोनियम क्लोराइड आ गया है चलो जरा लैब में करके देखते हैं हम यूँ ही नहीं मानेंगे कि 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वेर जरा गिराओ गेंद को हम समयन आपते हैं यह संदेह का रास्ता है और यह अच्छा है इस रास्ते को बिलकुल निरूपित किया जा सकता है किताबे बनाई जा सकती है जिसमें एक प्रयोग दूसरा प्रयोग तीसरा प्रयोग दिया हो कि यह प्रयोग करो तो देखो इससे यह से दो जाएगा यह प्रयोग करो तो यह से दो जाएगा और यह बहुत अच्छा है क एक बना बनाया रास्ता है विज्ञान का रास्ता है तथ्यों से आगे का जो रास्ता है न वो खुले आकाश की तरह है वहां तुम्हें संदेह नहीं चाहिए शद्धा चाहिए और यह बहुत बड़ा अंतर है संदेह बहुत जरूरी है संदेह नहीं करोगे तो तथ्यों तक कभी नहीं पहुचोगे संदेह ही नेती नेती करवाता है संदेह जिसके पास नहीं होगा वो अंध विश्वासी हो जाएगा तो संदेह का होना बहुत जरूरी है संदेह तुम्हें तथ्यों तक लेकर आएगा पर तथ्यों पर आने के बाद अब तुम्हें संदेह नहीं चाहिए शद्धा चाहिए और अब तुम्हें कोई बना बनाय रास्ता नहीं मिलेगा शद्धा का मतलब ही है कि इसके आगे तो बस तुम्हें राम भरो से उड़ना है, विज्ञान भरो से नहीं, राम भरो से, इसके आगे अब कोई रास्ता नहीं है, जंगल है, या आकाश है, जैसे जाना हो जाओ, राम का नाम लो आगे बढ़ो. देख पाता है, लेकिन शद्धाहीन ग्यान का अर्थ ही है, अपूर्ण ग्यान, अपूर्ण ग्यान, ऐसा ग्यान जो एक जगह पहुंचके रुक गया है और उसके आगे नहीं देख रहा है ऐसा विचार जो चक्र में फस गया है गहरा नहीं हो पारा एक जगह पर ही गोल-गोल घूम रहा है गहरा ही नहीं हासिल कर पारा जो ग्यान रुक गया है वही ग्यान एहंकार बनेगा और शद्धाहीन रहेगा जो ग्यान लगातार बढ़ ही रहा है वो ग्यान विगलित होता जाएगा तो याद है ना ग्यान बहता रहा तो प्रेम बनेगा और जम गया तो एहंकार ज्यान के बहते रहने का अर्थी यह है कि ज्यान गहरा ही हासिल कर रहा है अटक नहीं गया है यह जो जो अच्छा है कि जो रियल है वो टेंजिबल नहीं है कि अगा टैंजिब वुता तो बेशिकले चीज चाहता ही लिए एकि वो कहा कि शॉब जाए कि नाव आगु मुनु नाँ नौ इट आपके पुराने टाइक रिकार्ट को देखता है तो इसका आप क्या हो सकता है देखे जैसे हम होते हैं और जैसे हमारे संबंध होते हैं वैसा ही उन संबंध होगा पूरा महौल होगा अगर मैं ऐसा हूँ जिसे आकड़ों के लावा कुछ समझ में नहीं आता तो मेरे पास कोई विकल्प नहीं है मुझे कमिटमेंट क्रेडिबिलिटी इन सब को भी आकड़ों में ही परिवर्थित करना होगा मैं कहूंगा किसका कितना कमिटमेंट है मुझसे जाओ एक टेवल में लिख करके ले आओ फेस्बुक पर ये इनका रर्कों का चलता है लव मीटर तो उसमें आप अपना नाम डालिए और जिसके लिए आप आसक्त हैं उसका नाम डालिए शशांक एंश्वेता देरिस सिक्स्टी फॉर परसेंट लव एक खुश हो करके फिर उसको चिपकाते हैं तो ये एक आखड़ों से घेरे हुए मन का सब्वूत है उसे हर चीज आखड़ों में चाहिए ही चाहिए कोई उसके पास अब विकल्प नहीं हो क्या करें कि आप अगर उसको जाके बोल भी देंगे कि भई कमिट्मेंट माने निष्ठा और निष्ठा तो अध्यात्मिक होती है वो आखड़ों में नापने वाली नहीं होती तो भी वो मजबूर है वो करेगा क्या वो कहेगा मैं खुद नहीं जानता अध्यात्म क्या है तुम मुझे लिए अध्यात्म का रास्ता प्रशस्त करो तो मुझे यह ना बताओ कि मैं अपना प्राकर बदल दूं कि बिल्कुल भी मत बताओ तुम मुझे बदल दो तो मेरा दुनिया को देखने का तरीका खुद बदल जाएगा आज तो मैं जिसको भी देखता हूं आकणों पर इना आपके देखता हूं क्यों क्यों कि मैं खुद अपने लिए एक आखड़ा हूं तो मुझसे पूछो कि मैं कौन तो मैं दस आखड़े रख दूँगा मैं यह मैं वो इतने मेरे पैसे इतने मेरे घर यह मेरी उपाधियां यह पदलियां यह हासिल किया यह खोया जब मैं अपनी ही रिष्टे में एक आखड़ा हूं तो मैं पूरी दुनिया को कैसे देखू मुझे बदले मेरी मदद करो मैं बहुत कष्ट में हूँ बदलने अँगे तो गर्दन काट लो यह हर मदद करने वाले की हर गुरू की विडम बना है कि तुम्हारे सामने जो खड़ा हुआ है जैसे मदद चाहिए वो एक और तो यह कह रहा है कि मदद करो दूसरी और यह भी कह रहा है कि लेकिन साथ में बता रहे हैं हाँ जोड़के ही बता रहे हैं कि जाओ हमारी मदद कर करने आएंगे हम आपकी हत्या कर देंगे लेकिन मदद करिए ना लेकिन आप इतने महान हैं आप अपनी हत्या करवा सकते हैं मदद करिए ना अभी आपको टै करना होता है कि आपके प्रेम में कितनी गहराई है वो इमांदार है उसने बता दिया मुझे मदद की भी जरूरत है लेकिन मदद करोगे तो मार डालूँगा अभी आपके प्रेम की गहराई पर है कि आप किस हद तक अपने आपको जला सकते हैं उसके लिए कभीर कहते हैं ना कि यह जग जो है काली कुतिया है या जग कारी कूतरी जो छेड़े सो खाए इसे जो ही छेड़ेगा यह उसी को काटती है पूरा जो बात है वो यह है कि साधो यह जग बोराना जूट कहूं तो खुश रहता है और सच बोलू तो मारने आता है उसी में कहते हैं कि यह जग दुनिया है यह ऐसी ही है काली कुतिया की तरह जो ही इसके पास जाएगा कि उसी को काट खाती है तो आप मदद करने के लिए उसके पास जाएंगे अब को आप देखती है आप काट ना जाएगा